नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सिविल सर्विस विद नीरज में। मैं नीरज गुप्ता आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए UPTET 2018 के जो 18 नंबर को प्रस्तावित है उसमें आप ईवीएस सेक्शन देखेंगे तो उसमें एक टॉपिक आपको मेला का मिलेगा, ठीक है। तो ये नया टॉपिक शामिल किया गया है तो इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। इस वीडियो में आपको एक प्रश्न पक्का मिल जाएगा क्योंकि उत्तर प्रदेश से रिलेटेड एग्जाम है तो उत्तर प्रदेश से संबंधित मेला पूछा जाएगा कौन सा मेला किस डिस्ट्रिक्ट में आयोजित किया जाता है, कौन सा मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है, इसके बारे में हम पूरा इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में हमारे साथ शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा, एक प्रश्न आपको पक्का यहीं से मिल जाएगा। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे सर्वाधिक मेला कहाँ पे लगता है, सबसे कम मेला कहाँ पर लगता है, ये भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम चैनल पे जो लोग भी विजिट कर रहे हैं प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अड़सठ हज़ार पाँच सौ के लिए एक कंप्लीट टॉपिक, मतलब टॉपिक वाइज कम्प्लीटली आपको कोर्स प्रोवाइड कराया जाएगा यहाँ पर। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारे साथ जुड़े रहें। चलिए बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए इसमें प्रमुख मेला के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज ही हमने इसको पूरा तैयार किया हुआ है, ठीक है। हमारे चैनल का नाम सिविल सर्विसेज विद नीरज, इसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। देखिए उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष कुल जो है 2250 मेला लगता है। सर्वाधिक मेला उत्तर प्रदेश में लगते हैं, 2250 मेला प्रत्येक वर्ष का आयो प्रत्येक वर्ष आयोजन किया जाता है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। सीधे सीधे अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश में प्रत्येक वर्ष कितने मेले का आयोजन होता है, तो 2250 मेले का आयोजन होता है। अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाता है कि सर्वाधिक मेला किस जिला में लगता है या सर्वाधिक मेला कहाँ लगता है, तो मथुरा में सर्वाधिक मेला लगता है, करीब छियासी मेला मथुरा में लगते हैं प्रत्येक वर्ष। अगर मान लीजिए ऑप्शन में आपको मथुरा नहीं दिखाई देता है तो कानपुर आप लगा सकते हैं। कानपुर में 80 मेलों का आयोजन प्रत्येक वर्ष किया जाता है। तो दूसरे नंबर पे कानपुर है, पहले नंबर पे मथुरा है। तो दोनों याद रखिए, अगर मान लीजिए मथुरा में ऑप्शन में आपको नहीं दिखता है तो आप कानपुर लगाएंगे, ठीक है। तो सर्वाधिक मेले का आयोजन कहाँ पे किया जाता है? मथुरा में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका, तो सबसे कम मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो सबसे कम मेले का आयोजन किया जाता है वो पीलीभीत में किया जाता है, ठीक है। पीलीभीत उत्तर प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ पे सबसे कम मेले का आयोजन किया जाता है। तो ये दो तीन प्रश्न आपको यहाँ से मिल जाते हैं। अब हम इसमें बात करते हैं कि कौन से मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है। तो ये उत्तर प्रदेश को मुख्य रूप से ध्यान में रखकर बनाया गया है, ठीक है। तो इसमें पहला है आपका कुंभ मेला, अर्ध कुंभ मेला, माघ मेला। देखिए इन तीनों का आयोजन जो है किया जाता है प्रयागराज में, जिसका पहले नाम इलाहाबाद था, अभी बदलकर इसका नाम प्रयागराज कर दिया गया है। तो इन तीनों का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? प्रयागराज में किया जाता है। देखिए कुंभ मेले का आयोजन जिसे हम महाकुंभ कहते हैं, ये प्रत्येक बारह वर्ष में आयोजित किया जाता है, जबकि अर्ध कुंभ का आयोजन छः वर्ष में किया जाता है और माघ मेले का आयोजन प्रत्येक वर्ष किया जाता है, ठीक है। गंगा, यमुना और सरस्वती के संगम पर इसका आयोजन किया जाता है। प्रत्येक वर्ष ये मेला लगता है माघ मेला। अर्धकुंभ प्रत्येक छः वर्ष पे लगता है। अभी देखिए 2019 में जिसको कुंभ 2019 नाम दिया गया है वो वास्तव में अर्धकुंभ है, ठीक है। 2013 में महाकुंभ लगा था और प्रत्येक बारह वर्ष में आपका महाकुंभ का आयोजन किया जाता है। तो ये 2019 में जो आयोजन प्रयागराज में किया जा रहा है वो वास्तव में अर्धकुंभ है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बटेश्वर मेला। बटेश्वर मेला मुख्य रूप से क्या होता है? बटेश्वर मेला जो होता है आगरा में आयोजन किया जाता है, जो एक पशु मेला है, पशुओं का मेला लगता है। कहाँ पर? आगरा में। इसे क्या नाम दिया गया है? बटेश्वर मेला, ठीक। नेक्स्ट है आपका ददरी मेला। तो ददरी मेला ये भी आपका एक पशु मेला है, ठीक है। ये भी आपका क्या है? एक पशु मेला है, जिसका आयोजन उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण जिले में यानी कि बलिया में किया जाता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण जिला है बलिया, तो यहाँ पर किया जाता है ददरी मेले का आयोजन। इसके बाद नेक्स्ट है आपका सरधना मेला। मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा जाता है कि सरधना मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है, तो ये मेरठ में इसका आयोजन किया जाता है। तो ये आपसे याद रखना है कि सरधना मेला का आयोजन मेरठ में किया जाता है। मेरठ में एक और मेले का आयोजन किया जाता है जिसका नाम है नौचंदी मेला। तो सरधना और नौचंदी मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? मेरठ में किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका गढ़ मुक्तेश्वर मेला। तो गढ़ मुक्तेश्वर मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? हापुड़, लखनऊ के बगल में, सॉरी लखनऊ के बगल में नहीं, हापुड़ डिस्ट्रिक्ट में इसका आयोजन किया जाता है गढ़ मुक्तेश्वर मेले का, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका मुड़िया मेला। मुड़िया मेला का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? वृंदावन में किया जाता है, जहाँ मथुरा डिस्ट्रिक्ट में वृंदावन है, तो वहाँ पे मुड़िया मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका देवा शरीफ मेला। तो देवा शरीफ मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? बाराबंकी में किया जाता है। बाराबंकी में देवा शरीफ मेले का आयोजन किया जाता है। दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण मेले को हमने इसमें शामिल किया हुआ है और एक बार आप देख लेंगे तो इसको अच्छे से याद हो जाएगा। अगला है आपका देवी पाटन मेला। देवी पाटन मेला बलरामपुर में आयोजन किया जाता है। देवी पाटन मेला का बलरामपुर में आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका कैलाश मेला। कैलाश मेला का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? आगरा में किया जाता है, ठीक है। कैलाश मेला का आयोजन आगरा में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका शाकंभरी देवी मेला। शाकंभरी देवी मेला का आयोजन जो है सहारनपुर में किया जाता है। शाकंभरी देवी मेले का आयोजन सहारनपुर में किया जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये कई बार प्रश्न पूछा गया है कि शाकंभरी देवी का मेला का आयोजन कहाँ पर किया जाता है, तो सहारनपुर में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका गोविंद साहब मेला। गोविंद साहब मेला का आयोजन अंबेडकर नगर, जो कि उत्तर प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है, गोविंद अंबेडकर नगर, तो वहाँ पे गोविंद साहब मेला का आयोजन किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रथ यात्रा मेला और नकटैया मेला, दोनों प्राचीन और आध्यात्मिक नगरी वाराणसी में इसका आयोजन किया जाता है, रथ यात्रा मेला और नकटैया मेला का। नकटैया मेला का अगर स्पेसिफिक प्लेस की बात करें तो चेतगंज में, वाराणसी में एक चेतगंज जगह का नाम है, वहाँ पर नकटैया मेला का आयोजन किया जाता है। तो आपको याद रखना है कि नकटैया मेला और रथ यात्रा मेला का आयोजन वाराणसी में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका रामायण मेला। रामायण मेला का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? अयोध्या में किया जाता है, ठीक है, जिसका फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट है उसका नाम बदलकर अयोध्या कर दिया गया। तो रामायण मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? अयोध्या में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका झूला मेला। देखिए सावन में इसका आयोजन किया जाता है झूला मेला का, कहाँ पर? मथुरा और अयोध्या में, दोनों जगह झूला मेला का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्रुपद मेला का आयोजन, ये कई बार पूछा गया है कि ध्रुपद मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है, तो एक तो वृंदावन में हो गया आपका, ठीक है, और दूसरा वाराणसी में। वृंदावन यानी कि मथुरा हो गया, स्पेसिफिक प्लेस है वृंदावन यानी कि मथुरा में हो गया, और वाराणसी में किसका आयोजन किया जाता है? ध्रुपद मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका शिल्प मेला। शिल्प मेला का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में शिल्प मेला का आयोजन किया जाता है। तो दोस्तों ये सभी महत्वपूर्ण मेले थे, तो कौन सा मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है इसके बारे में हमने पूरा इस वीडियो में आपसे डिस्कस कर लिया। अब जान जाते हैं कि प्रमुख महोत्सव कौन कहाँ कहाँ मनाए जाते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे भी प्रश्न पूछ, पूछ सकता है डायरेक्ट कि प्रमुख महोत्सव कहाँ कहाँ मनाया जाता है। तो देखिए पहला महोत्सव है यहाँ पे लखनऊ महोत्सव, तो नाम से ही क्लियर है लखनऊ महोत्सव कहाँ पे मनाया जाएगा, लखनऊ में मनाया जाएगा। नेक्स्ट है आपका बौद्ध महोत्सव, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है सीधे कि बौद्ध महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है, तो ये कुशीनगर यूपी का एक डिस्ट्रिक्ट है और श्रावस्ती दोनों उत्तर प्रदेश के जिले हैं, तो कुशीनगर और श्रावस्ती दोनों जगह बौद्ध महोत्सव का आयोजन किया जाता है। अब देखिए बौद्ध महोत्सव पूछेगा तो कुशीनगर श्रावस्ती, लेकिन बुद्ध महोत्सव आपसे पूछता है कि बुद्ध महोत्सव का आयोजन कहाँ कराया किया जाता है, तो ये सारनाथ वाराणसी में बुद्ध महोत्सव का आयोजन किया जाता है, ठीक है, वाराणसी में बुद्ध महोत्सव का आयोजन किया जाता है मुख्य रूप से कहाँ पे, सारनाथ में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट सुलह कुल उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है, तो ये हिंदू मुस्लिम एकता को लेकर, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक के रूप में इसको आयोजन इसका किया जाता है। सुलह कुल उत्सव आगरा में इसका आयोजन किया जाता है। तो ये हिंदू मुस्लिम एकता के लिए एक प्रतीक के रूप में सुलह कुल उत्सव का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका ताज महोत्सव। ताज महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? ताजमहल कहाँ है? आगरा में। तो सीधे सीधे ताज महोत्सव का आयोजन आगरा में कराया जाता है या किया जाता है, ठीक है। फरवरी महीने में, ये प्रत्येक वर्ष फरवरी महीने में इसका आयोजन होता है ताज महोत्सव का। ये जितने महोत्सव हैं, उत्सव हैं, ये सभी प्रत्येक वर्ष कराए जाते हैं, ठीक है। देखिए त्रिवेणी महोत्सव, त्रि यानी कि तीन नदियों का संगम, इलाहाबाद को प्रयागराज, प्रयाग, त्रिवेणी सभी नामों से जाना जाता है, संगम नगरी नाम से भी जाना जाता है। तो त्रिवेणी महोत्सव का आयोजन प्रत्येक वर्ष प्रयागराज में कराया जाता है। नेक्स्ट है कंपिल महोत्सव। कंपिल महोत्सव का आयोजन आपका फर्रुखाबाद में किया जाता है। तो कंपिल महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? फर्रुखाबाद में किया जाता है। ये होता क्या है? ये जैन मंदिरों में आयोजन इसका किया जाता है। जैन मंदिर, जैन धर्मों के मुख्य रूप से ये कंपिल महोत्सव का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट लठमार होलिकोत्सव। लठमार होलिकोत्सव का आयोजन मथुरा डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है, जो मुख्य रूप से मथुरा में कहाँ पे? बरसाना में किया जाता है। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि लठमार महोत्सव का, होलिकोत्सव का आयोजन मथुरा के बरसाना में किया जाता है, ठीक है। बिठूर गंगा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? देखिए बिठूर पता ही आपको, बिठूर मठ कहाँ पे है? कानपुर में। तो उसी नाम से बना बिठूर गंगा महोत्सव। और कानपुर भी गंगा नदी के बाएं तरफ स्थित है कानपुर शहर, इसलिए कानपुर में बिठूर गंगा महोत्सव का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट गंगा महोत्सव अक्सर पूछा जाता है। देखिए गंगा महोत्सव तो गंगा किनारे तो कई शहर शामिल हैं, कई शहर स्थित है, लेकिन गंगा महोत्सव का मुख्य रूप से आयोजन वाराणसी में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका यमुना महोत्सव। तो यमुना महोत्सव देखिए आग मथुरा में। यमुना महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया जाता है? मथुरा में किया जाता है। ये तो दोनों महोत्सव बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप, आप अच्छे से दिमाग में रख लीजिएगा। गंगा महोत्सव पूछता है तो वाराणसी आपका हो जाएगा और यमुना महोत्सव पूछता है तो मथुरा हो जाएगा। तो मथुरा में यमुना महोत्सव का, गंगा महोत्सव का आयोजन वाराणसी में। नेक्स्ट है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट सैफई महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो सैफई महोत्सव का आयोजन इटावा में किया जाता है। इटावा उत्तर प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर सैफई नगर भी इसे कहा जाता है। तो सैफई महोत्सव का आयोजन इटावा में किया जाता है। इसके पहले पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी थे, तो मुख्य रूप से उन्हीं के द्वारा इसका आयोजन कराया जाता था। ठीक है, मुलायम सिंह यादव जी का पैतृक गाँव है ये इटावा, तो यहाँ पे इटावा मैनपुरी ये जो क्षेत्र है, ठीक है, तो सैफई महोत्सव का आयोजन सीधे सीधे इटावा में कराया जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका कजली महोत्सव। कजली महोत्सव का आयोजन महोबा में किया जाता है। कजली महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? महोबा में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये कई बार पूछा गया है कजली महोत्सव का आयोजन कहाँ कराया जाता है, तो ये महोबा में किया जाता है। देखिए सोन महोत्सव का भी आयोजन किया जाता है, नाम से ही क्लियर है सोन महोत्सव, तो सोन महोत्सव से कौन सी डिस्ट्रिक्ट आती है? सोनभद्र। ठीक है, सोनभद्र सोन महोत्सव का आयोजन सोनभद्र में किया जाता है। तो दोस्तों ये प्रमुख महोत्सव थे। देखिए इससे प्रश्न जरूर बनेगा, एक महोत्सव कोई आपसे पूछा जा सकता है, तो आप मुख्य रूप से उन महोत्सव को अच्छे से एक या दो बार वीडियो को देखेंगे तो अच्छे से आपको याद हो जाएगा।